धन्यवाद सबापती महोदै मैं आपके समक्ष खड़ा तो हूँ लेकिन वर्तमान में मेरा मन और मेरा ध्यान असम में हो रही बाड़ पर है और मैं आशा करूँगा कि यहां की सरकार अपनी चिंता व्यक्त करे और असम में अभी तुरंथ आज ही NDRF की एक टीम भेजे और जलशक्ती की मंत्री भी वहाँ पर जाए क्योंकि जिस प्रकार से इंबैंक्मेंट चारो तरफ तूट रहे हैं पानी जिस तरफ से बढ़ रहा है बहुत यह खतरनाक वातवरन वहाँ पर है आप भी बिहार और यूपी में देखते हैं कि कितना बाड के और कटाव से लोगों को कितनी परिशानी होती है और इसलिए मैं चाहता हूँ कि यहां की सरकार असम में होती हुई बाड के प्रती अपनी चिंटा व्यक्त करते हुए आज ही एक NDRRF की टीम बेजे और जल्शक्ती मंतर आए मंतरी तुरंत वहाँ पर जाए मैं शुरुवात में भाजपा के सांसोदों और हमारे इंडिया लाइन्स के सांसोदों और सभी सांसोदों को मैं विशेश रूप से अपने तरफ से शुपकामनाई देता चाहूंगा कि वो इस चुनाव में जीत के आए और विशेश रूप से मैं भाजपा के सांसोदों को मैं शुपकामनाई देना चाहता हूँ क्योंकि आज इस चुनाव में उनको बहुत कठनाई का सामना करना पड़ा इस से पहले दो चुनाव हुए 2024 का चुनाव 2019 का चुनाव उन दोनों चुनावों में उन्होंने सिर्फ नरेंद्र मोदी जी के नाम पर वो सत्ता में आए और सदर के अंदर आए लेकिन इस चुनाव में उन्होंने खुद अनुभव किया होगा कि इस बार वोट उनको प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी के नाम पर नहीं अगर वोट अगर आए हैं तो आपके काम और आपके परिश्रम पर आए हैं आप से भी कही सांसद ऐसे आए हैं जो घिस घिस के आए हैं 30,000 वोट से आए हैं पांच अजार वोट्स आ हैं आप अपने बल पे आएं किसी प्रधान बंतरी के नाम पर नहीं आप अपने बल पे आएं और इसलिए मैं आपको शुब कामनाई मैं देना चाहूँगा और याद दिलाना चाहूँगा कि भारत की आवाम इस वोट्स से ये कहना चाहती है कि वो जो खुद को भगवान समझता है वो भगवान नहीं सिर्फ इनसान है ये संदेश आज देश के जनादेश में हमें दिखाई देता है और मैं धन्यवाद करना चाहूंगा मैं धन्यवाद करना चाहूंगा इस देश के आम नागरिकों का जिनुने आज एक प्रदान मंत्री को नहीं आज देश ने एक मजबूत नेताप्रती पक्ष को चुना है और इसलिए मैं देश के लोगों का आभार पकट करता हूं और देश के लोगों को आपके जरीए ये मैं संदेश देना चाहता हूँ कि आपके होते हुए हम ये संधर्ष जारी रखेंगे लोकतंत्रों को बचाने का संधर्ष, समिधान को बचाने का संधर्ष पिछले दलेट वंचित अल्टसंख्यों का समिधाने का अधिकार बरणाने का जो संकल्फ हमने लिया है हमने ये मुहीम छेड़ी है ये मुहीम के हम चड़ते जाएंगे इस रास्ते पे हम चलते जाएंगे हम आवाज बनके रहेंगे उन देशवासियों की जिनकी समस्या ना आज इस सदन में व्यक्त होती है ना अगबारों में व्यक्त होती है हम आवाज उठाएंगे उन गरीब लोगों की जो आज अस्पताल में लगभग 6-6 साल उनको रुकना पड़ता है पर उनको सरजरी का अपाइटमेंट नहीं मिलता है हम आवाज उठाएंगे उस सड़क पे सोते हुए युवाओं की लोगों की जिन पर एक अमीर का गाड़ी एक अमीर बाप का बेटे का गाड़ी रेंचते हुए उनको मार देता है और फिर वो बेटा बाद में बेल पर निकल जाता है और उन जो लोग जो सड़क पे सोते हैं आज उनके बारे में कोई नहीं सोचता हम बात उठाएंगे उन छोटे दुकांदारों की जिनका दुकान सालों का दुकान अज टूट जाता है जब एक मंदिर का विस्तार होता है हम बात उठाएंगे उन बेरोजगार युवाओं की जो आज वीजा भटक के संघर्ष में आज वो कभी पनामा के रूट से अमेरेका में जाते हैं कभी कनेडा जाते हैं कभी योरप जाते हैं कभी मिडलीस जाते हैं आज यूपी हर्याना पंजाब गुजरात का युवाओं आज उसको देश के अंदर नहीं अगर रोजगार मिलता है तो विदेश में मिलता है हम उ आवाज उठाएंगे उन बच्चों की जो आज रो रहे हैं सालों की मैनत आज उनका व्यर्थ हो गया है जब नीट का ये पेपर लिख हो गया है हम बात उठाएंगे उन जवानों की जो आज जम्मू में जिनकी आज शहादत हुई है हम बात उठाएंगे उन आउनस्ट टैक् का पैसा व्यर्थ होता है पर हमें ये भी पता है कि प्रधान मंत्री मोधी जी अपना रवया नहीं बदलेंगे प्रधान मंत्री मोधी जी के पास दो ही अस्त्र है एक भै है और भ्रहम है भै वो दिखाते हैं इंकम टाइक्स एडी और सी के साथ लेकिन देशवासियों ने इस बार कह दिया है कि हम इंकम टाइक्स एडी और सी बियाई से डरते नहीं हैं और दूसरा जो उनका अस्त्र है वो भ्रहम का वो हमने प्रचार में भी देखा बासवाड़ा में कोशिश करें उस कोशिश को भी देशवासी न कारेंगे इसलिए में देशवासियों के प्रती में बहुत-बहुत मैं अभार पकट करता हूं क्यूंकि देश बदल चुका है सदन बदल चुका है आज आप देख रहें कि जब विपक्ष जब अपनी बात उतता है तो प्रधान मंत्री उटके बोल रहें कि हमें संग्रक्षन दो हमें संग्रक्षन दो हमें संग्रक्षन दो यह है ताकत लोगतंत्र की जहां पे सत्ता पक्षो जहां पे विपक्षो अगर आपके पास सत्ता है इसका मतलब यह नहीं कि आप सही हो अगर हम विपक्ष में हैं इसका मतलब ह हम गलत है यहसका मतलब नहीं है सथापक्ष विपक्ष लोगों की दो राय रखता है और फिर जन्ता-जनार्धा निधारित करती है कि वो कि इसको राई को स्विकारता है चाहे वो सत्ता हो का विपक्ष को और इसलिए आज में देश बदल चुका है बदल चुका है उत्तद पूरवांचल से जहां से आज मनिपूर के दो सांसद हम जीत के आए हैं नागालाइंड में हम पिछले बार जब कॉंग्रेस पार्टी जीती तो वो नाइन टीन नाइन टीन शेट चाहिए अब आज दुबारा हम दोज़़ाश चॉब्हेस में जीत के आए हैं मेगालाइ में उत्पूर करना चाहता हैं मनिपूर में दोनों से खारे हैं नागालाइंड में एक रहे मिघाले में ये दोनों सीट हारे हैं मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ आपके द्वारा जो राट के लोगों को जिन्होंने एक मुख्ध मंत्री को हराया और मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ ढूबरी के लोगों को जिन्होंने एक सामप्रदा एक शक्ति को दस लाग वोटो उसे हरा कर एक संदेश दिया है कि चाहे वो अल्प संख्योक हो लेकिन कोई भी व्यक्ति आपने आपको धार्मिक गुरू भी कहता हो लेकिन धर्म के नाम पर अगर समाज को बाड़ता है तो प्रजा उसके साथ नहीं होगी तो मैं धन्यवाद करना चाहूंगा और ये बदला धन्यवाद करता हूं मैं उन पत्रकारों का धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने निश्पक्षता से अपने पत्रकारी का जो उन्होंने जिम्यवार उन्होंने उठाया आज एक संदेश गया उन पत्रकारों को जिनको हॉले हॉले प्रधान मंतरी मोदी जी से प्यार है एक संदेश गया उन पत्रकारों को जो कहते हैं कि ये तो सिर्फ फॉर्मैलिटी है कि अपनी पत्रकारिता पर ध्यान दे नहीं तो लोग आपको देखना बंद कर देंगे मैं अज युवाओं को मैं ध्यान मैं आभार पकट करना चाहता हूँ क्योंकि उन्होंने वाटसाइप का इस्तमाल नहीं किया उन्होंने अपना विवेक का इस्तमाल किया मैं उन सनातन धर्मों को मानने वाले लोगों का मैं आभार पकट करता हूँ जिनोंने आज नफरत और हिंसा पर नहीं लेकिन धर्म जो हमें सिखाता है इंसानियत चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे इसाई हो चाहे सिख हो हर हमा धर्म हमें सिखाता है कि हम एक अच्छा इंसान बने, इंसानियत के आदर्शों को हमें सिखाता है, समाज एक आदर्श बने वो हमें सिखाता है, मैं गुजारिश करना चाहता हूँ आपके द्वारा, मैं आ रहा हूं सर, लास के दो, मैं दो तीन चीज़े बोलना चाहता हूँ, मैं आपके द्वारा मैं गुजारेश करना चाहता हूं कि आप बार बार बात करते हैं कि हमने नया सदन बनाया नया सदन बनाया लेकिन क्या ये उचित नहीं होता कि चाहे पुराना सदन हो चाहे नया सदन हो इन दोनों सदनों के सामने डॉक्टर भीम राव अंबेतकर की मूर्ती हमारे सदन के साम कि अमस्पा ने होनी चाहिए थी कि यह ऊचखना था के दियो सदन भी में दिन Coffee कर कि में गुज citizen कर रहा हूं मैं आपनी व्य फा गुजारिश कर रहा हूं मैं फिकर महाधे को आपके द्वारा गुजारिश कर रहा हूं कि पहले के तरह सदन के सामने आदन्या महाराश्ट्र पिता मात्मा गांदी जी के मूर्ती को रखिए और पहले के तरह जॉक्टर भीम राउंबेद करके मूर्ती को मैं गुजारिश कर रहा हूं मैं स्पीकर के निर्ने का सम्मान करते हुए उनके मैं गुजारिश कर करकि एक मूर्ती यहां जो अस्थापित थी अस्थापित होनी चाहिए आपको भी निवंत्रन गया हुगा इस पार्लेमेंट में पहली बार सारे महापुरसों का बाबा भीमरा अंबेतकर से लेकर के भानाना प्रताप से लेकर के एक बड़ी बीधिका बनाई गई है उसी निवर पार्लेमेंट या बाहर के लोग आएंगे तो उनको इस सम्धान भवन इस पार्लेमेंट के साथ साथ अपने देश के महापुरसों को एक साथ सारी प्रत्माओं को धंग से रख करके पार्क बनाये गया है धन्यवार अद्यक्ष सभापती सभापती महोदे मैं बस ग करके मूर्ती को स्थापन करने के लिए एक पूरी देश में एक अंदोलोन हुआता हूँ उस ठान को एक वज़े के से चुना गया था कि उस सदन के सामने हो क्या ये उच्छित नहीं है क्या ये हमारे गरिमा के अनुसा नहीं होना चाहिए कि सदन के सामने जिस हमारे हमारे भारतिय सम्विधान के निर्माता डॉक्टर भीम राव अंबेदकर और भात्मा गांदी जी हमरे सदन के सामने हो तुम्हें दुबारा आपसे गुजारेश करता हूँ हाथ जोड़के मैं विनम्रा आपसे अनुरोत करता हूँ कि आप ये दोलों महापुरुशों के मुर्दि हमाइब करें और बस भस आख जो आधर्डनीर शिक्षा मन्त्री है उन्होंने अपनी जिम्मेवारी दोज हारइए में तने सारे अटके से ने परद़्क